है लोग सभाच नाव से पहले मोधी सरकार ने देश में सिय यानि नागरिक्ता संशोधन कानून की अधिसूशना जारी कर दी है इस कानून के लागू होते ही देश भर में कहीं खुशी तो कहीं गम का महौल देखा जा रहा है जहां कुश लोग अभी CAA के खिलाफ विरोड प्रदर्शन कर रही है तो वहीं देश का एक तपका ऐसा भी है जो सरकार के इस फैसले का स्वागत कर रहा है और जश्ट मना रहा है मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल से भी कुछ ऐसी ही तस्वीरें सामने आई है जहां सिंदी समाच के लोगों ने नागरिक्ता संशोधन कानून लागू होते ही जम कर जश्ट मनाया और आतिर्श बाजी की एक दूसरे का मू मीठा करवाया और बधाई भी दी भोपाल में संपन हुए सायोजन में पूर्ल महापौर और भोपाल से लोगसभाद सांसद उमीदवार आलोक शर्मा ने वहां उपस्तित लोगों के साथ खुश्या मनाई CAA यानि Citizenship Amendment Act लागू होते ही भोपाल में रह रहे हैं लगबग 500 सिंधी परिवारों को भारत की नागरिक्ता मिलने की राह आसान हो गई है जो लोग लॉंग टर्म वीजा पर भारत में रह रहे थे वो अब भारती नागरिक्ता के लिए आवेधन कर सकते हैं इस कानून के लावू होने पर पंचायद रामीन मंत्री प्रहलाद पतेल ने ग्रह मंत्री अमिर्शा और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का आभार प्रकट किया मैं C.A. के लिए हिदर से प्रधान मंत्री जी का और रह मंत्री जी का हिदर से अभारी हूँ उनका विनिंदन करता हूँ बर्सों से ये चर्चा थी और लोकसभा और राज्यसभा दोनों में बड़ी लंबी बहस हुई उसके बाद में महामहम राश्पती ने इस पर हस्ताक्षर के इस प्रक्रिया में भी बर्सों लग गए एक वर्स से ज़्यादा का समय लगा है और इसलिए मैं ये मानता हूँ कि इसकी जो पहली पहचान है कि हम किसी की नागरेक्ता चीनने के लिए कानून नहीं लाए है नागरेक्ता देने के लिए लाए है दूसरा है कि देश के सामने दो परस्तियां आती है एक सरनार्थी आते है और एक कुछ घुश्पैटी आते है इस कानून से सावित है चिस सरनार्थियों का सम्मान है गुश्पयाटियों का नहीं और मुझे लगता है यह मूल भावना है भारत की जिसको यह एड्रेस करता है कानून सी ए कानून के लागू होते ही सालू से शरनार्थि का दंश जेल रहे सिंधी परिवारों में खुशियां चागई है पाकिस्तान से भारत आये चंदर उधवानी का कहना है कि मोधी सरकार ने काबिले तारीफ काम किया है और हमें हमारे खोई हुई खुशियां लोटा दी है आज इस बात को लेकर बहुत खुश हुए होंगे और बहुत बहुत बढ़ाई दे रहे होंगे उसमें जो पुराने लोग थे वो तो भीचारे अब ठक चुके हैं बहुत तो उन्होंने तो खाली भावनाओं से प्रकट किया और जो नई पिड़ी है वो ज़्यादा खुश हुई है कि हम विस्थापित हो गए हम लोग अब नई तरीके चे यहां भी व्यवसाय कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं इसी तरह से विस्थापित का दंज जेल रही दीपा गंधवानी ने भी अपना और अपने पता का दर्थ साजा किया और बताया कि उनके पता 12 साल की उम्र में ही भारत आ गए थे और उनका जन्म भी भारत में ही हुआ था लेकिन अभी तक हमें भारत का नागरिक नहीं माना जा रहा था लेकिन अब मोधी सरकार के इस फैसले से मेरे पता को काफी सुकून मिला है क्योंकि अब हम भारत के नागरिक होंगे अब मतलब वो बहुत खुश है अभी तो मतलब उनकी इतनी एज हो गई है लेकिन फिर भी वो मतलब ऐसे भाव्यक्त कर रहे हैं कि मैं बहुत अच्छा हुआ मैं मोधी जी ने बहुत अच्छा किया ऐसी ही कुछ कहानी सिंधी सेंट्रल पंचायत के उपाध्यक्ष प्रदीप की है उनका कहना है कि न जाने कितनी परिशानियों को हमने और हमारे परिवार ने छेला है कोई कागज नहीं, पेपर नहीं, फिर भी आसपास के लोगों ने बहुत प्यार दिया और सबसे बड़ी खुशी तो मोधी सरकार ने आज दी है उन्होंने हमें खुद को भारती कहने का हक दिया है लोगसभा चुनाव से ठीक पहले जहांके इंद्र सरकार का तुरुप का पत्ता यानि CAA विपक्षी दलों के गले की फास बन गया है तो वहीं विस्थापितों के लिए वर्दान साबित हुआ है भारत में सिरुठा कर जिन्दगी जीने की चाह पूरी होने से आज इन सभी के चेहरे खिले हुए है जाहर तोर पर इसे बीजेपी का मास्टर कार्ड माना जा रहा है जो आने वाले आम चुनाव में मोधी सरकार को बड़ा फायदा पहुचा सकता है तलहाल की खबर में बस इतना ही बाकी खबरों के लिए देखते रहे है श्रेश्ट भारत